हलो दोस्तो रोशन गुट्त आफिसल यूट्यू कैनल में आपका फिर से स्वागत है मैं हूँ आपका दोस्त रोशन दोस्तों यह जी बीका का मोडल पेपर 20 लेके आ गया हूँ तो चलिए देखते हैं दोस्तों वीडियो अभी तक like ने किया तो लाइक जरू कर दिजिएगा और चैनल को अभी तक subscribe ने किया है तो subscribe जरू कर दिएगा तो चलिए पाहला question देख लेते हैं है बाला कोशन है, पावर कौइंट में सभी सलाइड में जो है, फ्रांट को रिपलेश करने के लिए किस आप्षन का यूज किया जाता है, ठीक है, तो ये आप्षन होगा, आप्षन नमर C, फॉर्मेट जो है, आप्षन को जदी हम यूज करते हैं, तो सारे सलाइड में जो है, को हम लोग रिफलेश कर सकते हैं, चिक है, चलिए, अगला कोशन देख लेते हैं, अगला कोशन है, इन में से किस व्यू से जो है, हम सभी सलाइड को एक साथ देख सकते हैं, इन में से जो ऑप्षन दियावाई में से, कौन से ऑप्षन से व्यू से जो है, हम जितने भी को एक साथ देख सकते हैं में इस कुशन देख लेते हैं MS PowerPoint में जो है slide design का option किस toolbar में होता है कि वह जो होता है formatting toolbar में होता है formatting toolbar में जो हता है slide design का option होता है जो अपरेटिंग system में टेक्स या image copy करने लिए जो है कौन सा shortcut key का यूज किया जाता है copy करने के लिए यूज होता है control c का यूज किया जाता है control c मतलब यह copy करने के लिए किया जाता है control x जो है यह cut करने के लिए किया जाता है चलिए अगला question देख लेते हैं इंदो बाटा को कट करने के लिए जो है Saut Cut की का इस्तमाल किया जाता है वो है Ctrl X से हम लोग डाटा को कट करते हैं ठीक है Ctrl P से Print करते है Ctrl V से पेश्ट करते है Ctrl C से Copy करते हैं अगला कुशन देख लेते हैं स स जी के खलस्टर फेडरेसन का गठन कभ किया जाता है स स कोशन को स देख लेती है स स जी के खलस्टर और ख्यरशन के गठन की आवशकता क्या है सब्सक्राइब के लिए यह के जरूरी है सब्सक्राइब यह जरूरी है दिर्थ गालिक विकास के लिए लिए सदस्यों की निउनतम संख्यां क्या होने चाहिए XSG को निउनतम परिकर्मी निधी क्या दी जा सकती है एक SSG को जो है नियुन्तम परिकर्मी निधी जो है क्या दी जा सकती है वो है आपको option number C 15,000 जो सकता है SSG का बेंग खाता किसके द्वारा संचालित किया जा सकता है वो है समुह द्वारा अधिक्रित कोई भी दो वेक्ति, समुह द्वारा किसी को अथोरेटी दे दिया गया है, किसी दो वेक्ति को तो वो संचालिक कर सकता है अगला कुशन देख लेते हैं मन्डेगा के कार्य स्थल पर कौन कौन सी कार्य सुविधाई अनिवारी हैं तो वो है option number D, उप्रोप्त सभी, मतलब पीने का पानी वहां होना चाहिए, अराम के लिए छाय होना चाहिए, प्रात्मिक चिकित सा सुविधा होना चाहिए, तीनों चीज वहां होना चाहिए अगला कौशन देख लेते हैं, मन्डेगा के कार्य के दौरान किसी मजदूर की मिड़ती हो जाने पर कितनी राशी भूखतान किया जा सकता है, वो है option number E, 25,000 next question देख लेते हैं, मन्डेगा में बेरोजगारी भत्ते की दर क्या होती है, तो वो होती है, पहले 30 दिन के लिए जो नियुनतम वेतन का एक वट चार भाग जो है, और बाकी अव्धे के लिए नियुनतम वेतन का एक वट दो भाग, ठीक है अगला question देखते हैं, मध्यान भोजयन योजना, MDM जो है, मिड्ये मिल का उद्देश क्या है, मिड्ये मिल का उद्देश वो क्या है, वो है सभी, उप्रयोक सभी, option number D, क्या है, छात्रों की संख्या को बढ़ाने के लिए, छात्रों के पोशन की स्थिति में सुधार के देखते हैं, revolving fund का उप्योग क्या है, revolving fund का उप्योग जो है, वो क्या है, वो है, option number D, इसका जो है, option number D, उप्रोक्त सभी, उसमें है, स्वयंग सहता समुकी, रासी के लिए, जो है, revolving fund का उप्योग किया जाता है, credit, अनुसासन और वितिय परवंधन, विक्सित करने के ल देख लेते हैं, भारत, निर्मान, योजना किस से संबंदित है, भारत, निर्मान, योजना जो है, वो किस से संबंदित है, वो है, उप्रोक्त सभी, तीनों option जो है, वो सही है, ग्रामिन, आवास से भी संबंदित है, ग्रामिन, जल, आपुर्ती, और सीचाई, ग्रामिन, विदृति करन वो तीनों जो ऑफ्षन है वो भारत निर्मान योजना से संबंधित है अगला कोशन देख लेते हैं सिक्षा का अधिकार अधिनियम जो है कब पारित किया गया वो पारित किया गया है सरस जो है इससे आपका क्या अभिप्राय है सरस का अभिप्राय है अगला कोशन देख लेते हैं सिक्षा का अधिकार अधिनियम के तहज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज्ज् कि आपको, बारा अप्रेल दो हाजार पांच को लागू की गई थे, अगला कूशन है, मन्रेगा में आक उसल मजदूरूँ के लिए जो जारी इ70 म मजदूर में मजदूरों को प्रतिक मजदूर को भुगतान देने के लिए क्या ध्यान रखता है वह अपको को परुप्त सभी sudah गता कनिष्ठ अभı अनुसार एक पकभारेक में किये गए कार की कुल रासी मेट की अनुसार एक पक्ष बारे में किये गये काम की कुल रासी और जुनियर इंजिनियर और मेट द्वारा अनुमानित औसत रासी तो यह तीनों ऑप्षन जो है वो सही है यह किया गया था दोहगा छ शेाता की ये तक द्वारत में वार्षिक दूद्व उतपादन जो है कितना है द्वारत में अप्षन नमर्ट 176gregam तन 166 lakh 10 जो चल्सपड को कि अगला को सन्द लेते हैं आटिसम के तहट पर्थम अपील कितनों दिनों में कोई कर सकता है, आटिया के तहद जो है, फर्स्ट अपील कितने दिनों में कर सकता है, वो कर सकता है, 45 दिनों में, आप्शन नमबर D, नेक क्वेशन देख लेते हैं, आटिया के तहद जो है, दूसरी अपील जो है, कितने दिनों में कर सकता है, यह कर सकता है option number c option number c 90 दिनों में ठीक है दूसरी अपील जो है 90 दिनों में पहली अपील 45 दिनों में अगला कुशन देख लेते हैं पंचायत समीति का मुख कारी-कारी-कारी क्यों है वह कौन है वह है आपको वीडियो बीडियो पी एम जी BMW.gsy योजना में किस परकार का काम किया जाता है ? यह सभी 3 परकार के जो सबहें संपर करने के लिए अगला कुशन देख लेते हैं पूरे सब्सक्राइब की राओ dog किया गया था udahak हजार पांच से 2005 से नेश्क कुछन देख लेते हैं आई सी डी एस योजना जो है किस छेत्र के लिए लाग की गई है वह किस छेत्र के लिए लाग की गई है वह क्रामिन छेत्र के लिए नेश्क कुछन देख लेते हैं उच अंडा उत्पादन के लिए कौन सा परवंधन जो है अधिक उपयोगी है तो है पिंजरे परनाली पिंजरे परनाली अगला कुशन है जीविका के तहत स्वाइं सहता समू के गठन का उद्देश क्या है वह है गरीब परिबारों को एक जूट करने के लिए करने देखे राष्टी विर्धा वस्था पेंसन योजना को क्या है उद्रा गांधी राष्टिय विर्धा पेंसन योजना अगला कुशन देखते हैं मनडेगा में एक कुसल सरमी के रूप में रोजगार के लिए जो है ये रजिस्टर की आवे सकता नहीं है अगला कुशन देखते हैं स्वक्ष भारत मिशन ग्रामिन किस मन्तरा द्वारा चलाया जाता है वह पेजल और स्वक्षिता मंत्राले द्वारा चलाय जाता है अख्ला कोशन देख लेते हैं मन्रेगा में ग्राम निग्रानी समीति के सदस्यों के एक सफता में कम से कम कारी के द्वारा परियोजना अस्थल पड़ जाना चाहिए कितनी बार जाना चाहिए तो वो जाना चाहिए कम से कम एक बार कम से कम जो है एक बार जाना चाहिए नेक्स वोशन देख लेते हैं स्वक्ष भारत मिर्शन के ताज्य पूरे भारत में ODF घोसित करने की तिथी क्या है अगला कोशन देख लेते हैं अंतरराष्टिय महला दिवस कब मनाया जाता है वो है पाँच मई पाँच मई को अंतरराष्टिय महला दिवस मनाया जाता है अगला कोशन देख लेते हैं परदान मंत्री कौसल विकास जोजना कब परारम किया गया है वो है 20 फरवड़ी 2015 नेश्क कोशन है ग्राम सोराज की अवधारना किसने की थी वो की थी महात्मा गांधी ने दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जबर कर दीजेगा और अपने दोस्तों को सेर भी कर दीजेगा और अभी तक पुरा देखने के लिए वीडियो आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में टेक केर बावाई